हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल cricketexpert में। दोस्तों, Bangladesh और आयरलैंड के बीच तीन वनडे मैचों की सीरीज 18 से 23 मार्च के बीच में खेली जानी है और इस सीरीज के सभी तीनों वनडे इंटरनेशनल मुकाबले Sylhet District Park यानी कि Sylhet international cricket stadium Bangladesh में होने हैं और आज के इस वीडियो में हम इसी पिच का प्रीव्यू करेंगे। आपको बताएंगे इस सीरीज के तीनों मैचों में इस पिच का क्या इम्पैक्ट रहने वाला है, कैसा खेल यहां पर देखने को अब तक मिला है, कैसे स्टैट्स रहे हैं और ढेर सारी और भी जानकारियां हम आपको देने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, वीडियो को बिना कहीं स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर ऑल वाला बटन ऑन कर लीजिए। वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए। दोस्तों, बात करें Sylhet international cricket stadium की पिच के बारे में तो यहाँ पर बहुत कम क्रिकेट मैच हुए हैं Bangladesh में के लिए ये पिच है और यहाँ पर केवल चार वनडे इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं और यहाँ पर जो कंक्लूजन निकल के आता है, थोड़ी सी धीमी खेलती है ये पिच, थोड़ा सा यहाँ पर सेट होने के लिए टाइम लगता है बल्लेबाजों को। हालांकि एक बार सेट होने के बाद रन्स करते हैं, लेकिन थोड़ा सा धीमा पिच होने की वजह से यहाँ पर गेंदबाजी हावी रहती है ज़्यादातर मौके पर। अनलेस एक बार सेट हो जाए तो बल्लेबाज अच्छे स्कोर भी बनाते हैं। इन चार वनडे मुकाबलों में पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने तीन मुकाबले तो चेज करने वाली टीम ने एक मुकाबला जीता है। इस दौरान पहले इनिंग का एवरेज स्कोर 290 का तो दूसरे इनिंग का एवरेज स्कोर 222 का देखने को मिला है। दोस्तों, आपको ये भी क्लियर करते कर चले, सिर्फ चार वनडे इंटरनेशनल मुकाबले में जो फर्स्ट इनिंग और सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर है वो जस्टिफाई करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ये पर्टिकुलर मुकाबले में टीमें कैसा खेलती हैं ये उस पर्टिकुलर दिन पर निर्धारित होता है। हाईएस्ट टोटल की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर Bangladesh की टीम ने जिम्बाब्वे के खिलाफ 322 रन बनाए थे तीन विकेट के नुकसान पर, तो लोवेस्ट टोटल में जिम्बाब्वे की टीम Bangladesh के सामने एक सौ बावन रन बना के ऑल आउट हुई है। हाईएस्ट स्कोर चेज में बांग्लादेशी टीम ने चेज करते हुए वेस्टइंडीज के खिलाफ 202 रन बना के मुकाबला जीत लिया था, तो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड में Bangladesh ने जो यहाँ पर हाईएस्ट टोटल बनाया था 322 का, उसको सक्सेसफुली डिफेंड करके जिम्बाब्वे के खिलाफ मुकाबला जीत लिया था। दोस्तों, ये भी बताते चले, ये जो चार वनडे मुकाबले हुए हैं इनमें सभी में जिम्बा बांग्लादेशी टीम को जीत हाथ लगी है। इस दौरान तीन मुकाबले में Bangladesh ने जिम्बाब्वे को हराया था, जबकि एक मुकाबले में Bangladesh ने वेस्टइंडीज को हराया है। इस वेन्यू पर यही चार वनडे मुकाबले हुए हैं, जबकि दूसरी अपोनेंट टीम Bangladesh के अलावा जो है आयरलैंड की टीम यहाँ पर कोई भी मुकाबला नहीं खेली है। लेकिन अगर हम Bangladesh और आयरलैंड के बीच head to head ODI stats खंगालें तो दोनों देशों के बीच कुल मिला के 10 वनडे इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं और इन मुकाबलों में सात मुकाबले Bangladesh ने जीते हैं तो केवल दो मुकाबलों में आयरिश टीम को जीत हाथ लगी है, एक मुकाबला बेनतीजा रहा था। दोस्तों, आपको क्या लगता है इस सीरीज में का क्या रिजल्ट निकलेगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।